अस्सलामुअलैकुम dear students, welcome to my YouTube channel VU study with me. Ji students, कैसे हैं आप सब? स्टूडेंट, आज की अपनी इस वीडियो में हम sociology 101 lecture number 1 discuss करेंगे, Part 2. इससे पहले मैंने जो वीडियो Lecture 1 की अपलोड की थी उसमें Part 1 मेंशन तो नहीं है, क्योंकि मुझे यही था कि शायद आपकी वो वीडियो में तमाम MCQs जो हैं वो कवर हो गए हैं, लेकिन बाद में जब मैंने मज़ीद इस चैप्टर को रीड किया, इसमें काफ़ी सारे MCQs आपके थे जो रह गए थे आपको प्रोवाइड करना, और फिर कुछ मैंने आपके पास्ट क्विज़ेस भी देखे, उनमें भी काफ़ी MCQs इस चैप्टर से रिलेटेड आए हुए थे। तो मैंने कहा आपके लिए एक अलग से फ़ाइल बना के Part 2 वीडियो अपलोड कर दूं ताकि आपके तमाम Lecture 1 से रिलेटेड जितने भी आपके MCQs हैं वो तमाम इन वीडियोस में कवर हो जाएं। और आपने होपफुल कि आप लोगों ने फर्स्ट वाली वीडियो देखी होगी, अगर आपने नहीं देखी तो पहले आप उसको देख लीजिए, फुल वॉच कीजिए, उसके बाद आप ये Part 2 करेंगे तो इंशाल्लाह आपका जो Lecture 1 है Soc101 का वो आपका यहाँ से फुल कवर हो जाएगा। क्योंकि आपकी जो Soc101 है ये भी काफ़ी सारे इसमें आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, MCQs भी कॉन्सेप्चुअल होते हैं, तो आपने बहुत अच्छे से अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं ताकि आपके अगर स्टेटमेंट डिफरेंट होती है या आपको इस तरह होता है कि आपके किसी टॉपिक से रिलेटेड कॉन्सेप्चुअल MCQ आपको आता है तो वो आप अच्छे से उसको करेक्ट आंसर दे सके, क्योंकि Soc101 का पेपर आपका थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, ट्रिकी होता है, तो इसलिए आप लोगों ने बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, तभी आपका ये पेपर अच्छे से हो जाएगा इंशाल्लाह। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। जी आपका ये देखिए फर्स्ट MCQ ही आपका ये आपका जो सेकंड टॉपिक है उससे रिलेटेड है, कॉन्सेप्चुअल है लेकिन टॉपिक जो है वो आपका सेकंड है, ठीक है। Suppose your native land employment opportunities are limited and agriculture development is poor. Proposed idea is to migrate towards cities. Which factor of migration will be involved in this situation? ठीक है, ये आपका एक टॉपिक है पुश एंड पुल फैक्टर का, वहाँ से ये कॉन्सेप्चुअल आपको क्वेश्चन दिया गया है और आपको आगे इसके ये MCQs दे दिए हैं ताकि आप यहाँ से एक सिलेक्ट कर सकें। ये मैंने भी इसको रीड किया, वैसे ये आपके पास्ट क्विज में रिपीट हो रहा है और मुझे ख़ुद भी था कि ये आपका MCQs बन रहा है यहाँ पे, तो मैंने ये इसको यहाँ पे लिख दिया है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि आपका जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है वो किस टाइप के होते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट चलते हैं, who among the following introduces the conflict perspective. ठीक है, ये इसका आपका आंसर है कार्ल मार्क्स। आपका जो इस वीडियो में आपके जो MCQ हैं वो तकरीबन आपके सिर्फ जस्ट आपकी स्टेटमेंट चेंज है, आंसर सबके सेम है। तो आप लोगों ने पेपर में चाहे क्विज़ में आपने कंफ्यूज नहीं होना, स्टेटमेंट अच्छे से याद रखेंगे तो आपका आंसर बहुत अच्छे से आप सिलेक्ट कर सकेंगे। बस आपने कंफ्यूज नहीं होना, आप लोगों ने स्टेटमेंट अच्छे से याद रखनी है। जस्ट स्टेटमेंट का आपका फ़र्क है। जब आप ख़ुद भी आराम से ये वीडियो देखेंगे प्रिपेयर करने के लिए अपनी या फिर मिड की प्रिपरेशन के लिए, तो आप ख़ुद भी देखेंगे कि काफ़ी सारे MCQs सेम हैं लेकिन आपकी जस्ट स्टेटमेंट अलग है। ठीक है, द कॉन्सेप्ट ये आपका थ्री है, the concept survival of the fittest was given by Herbert Spencer. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। <clears throat> What causes a society to change after its settlement. अब ये ऑगस्ट कॉम्ट ने इसको किस आ, मतलब इसका जो आंसर है वो किस क्वेश्चन में देखा, तो ये आपका साइंटिफिक मेथड है। फर्स्ट वाली वीडियो में भी मैंने इससे रिलेटेड दो तीन MCQs लिखे हुए हैं, वो भी आप देख लीजिएगा, ये सेम सेम है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट है which of the following is also known as social static. ठीक है, सोशल ऑर्डर है इसका आंसर, यानी सोशल ऑर्डर को हम सोशल स्टैटिक भी कहते हैं। नंबर सिक्स है a way of understanding the world based on science is called positivism. अब फर्स्ट वीडियो में पॉजिटिविज्म से भी रिलेटेड आपके दो तीन MCQs, I think two MCQs मैंने वहाँ पे लिखे हुए हैं, वो और ये सेम है, जस्ट आपकी स्टेटमेंट चेंज है। ये अब यहाँ पे कुछ आपके पास्ट क्विजेस में से हैं वो मैंने लिखे हैं, कुछ जो आपके मज़ीद चैप्टर में से मुझे मिले हैं वो भी मैंने यहाँ लिख दिए हैं, मैंने मेंशन नहीं किए, ठीक है, कि ये क्विज़ में से हैं या लेक्चर में से हैं, लेकिन है ये आपका लेक्चर नंबर वन ही। अब नेक्स्ट है which of the following is also known as social dynamic. इसका आंसर है सोशल चेंज, यानी सोशल चेंज को आप सोशल डायनामिक भी कहते हैं। विच वन, अब ये आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, which one of the following is not a pull factor of migration. ये आपके टॉपिक में नहीं है, लेकिन आपको इसका आंसर कैसे पता होगा कि जब आपको पुल और पुश फैक्टर के बारे में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट होगा। यानी आपको पता है कि अगर हम किसी एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो उसकी रीज़न क्या होती है, लाइक अब आपकी एम्प्लॉयमेंट है, यानी आप रोज़गारी के लिए कहीं पे जा जाते हैं, आपका कहीं पे काम नहीं हो रहा होता तो आप उसकी वजह से दूसरी जगह पे मूव करते हैं, या फिर कोई जंग हो रही होती है तो उसकी वजह से आप कहीं और मूव करते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपका लिविंग और ये आगे कंडीशन है, सॉरी यहाँ पे ये रह गया है। और अगर आपकी लिविंग कंडीशन अच्छी नहीं है या आप खुद उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं तो तब भी आप किसी दूसरी जगह पे मूव करते हैं, उस वजह से आपका यहाँ पे पुल फैक्टर इन तीनों के लिए पुल फैक्टर है और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आपका कुछ भी नहीं है, इसीलिए यहाँ पे ये आपका पुल फैक्टर नहीं है।
The idea of Darwinism for the development of human society was applied Herbert Spencer. ठीक है, ये आपका पास्ट क्विज में आया हुआ है। Sociology differs from common sense as, अब ये आपकी डेफिनेशन से ही रिलेटेड है, यहाँ पे जस्ट इन्होंने इसकी स्टेटमेंट चेंज कर दी है। वीडियो लेंथी होती जा रही है बस। ये नेक्स्ट आपका है systematic observation and empirical impartiality are associated with scientific method. ये भी अब उसी टॉपिक से साइंटिफिक मेथड, पॉजिटिविज्म, एम्पेरिकलिज्म, ठीक है, ये सारे आपके सेम टॉपिक हैं, तो आपने बस कोशिश करनी है अच्छे से इनको याद रखना है आपने। The change in thinking pattern of Auguste Comte was result of industrial revolution. Ji student, ये आपके, अ, 12 बने थे जो मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड करते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।